नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ गूगल पिक्सल 6a है आपके पास या कोई भी फ़ोन है गूगल पिक्सल का, तो यहाँ पे आप wifi qr code की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। wifi qr code scan करके बिना किसी password के आप कैसे अपना फ़ोन कनेक्ट कर सकते हैं किसी के भी wifi से। तो यहाँ पे मेरे पास दूसरा फ़ोन है एक, तो यहाँ पे मैं wifi ऑन कर लूँगी इसका, और यहाँ पे भी ये, ये तो कनेक्ट हो गया है। इसकी सेटिंग ऑन करके दिखाऊं तो यहाँ पे इस वाले नेटवर्क से ही कनेक्टेड है। अब यहाँ पे ना देख सकते हैं, अगर मैं इसको कनेक्ट करती हूँ तो इसमें सेम नेटवर्क शो कर रहा है, लेकिन यहाँ पे कनेक्टेड नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं। अभी आप कैसे इसको कनेक्ट कर सकते हैं, तो इसके लिए ना आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको स्कैनर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसका qr code मैं शो करूँगी और इसको स्कैन कर लेंगे। तो देख सकते हैं ये कनेक्टेड हो चुका है सक्सेसफुली, और यहाँ पे किसी password की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। और मान लो आपको यहाँ पे फ़ोन अपना मतलब qr code share करना है, तो आप कैसे शेयर कर सकते हैं किसी और के फ़ोन में कनेक्ट करने के लिए। तो आपका जो भी नेटवर्क कनेक्टेड है, सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, शेयर पे क्लिक करेंगे, अपने फ़ोन का लॉक एंटर करेंगे तो यहाँ पे ये दिख जाएगा। ठीक है, अगर किसी को password नहीं बताना है तो ये बहुत अच्छा तरीका है। और अगर यहाँ पे दूसरे फ़ोन में मैं स्कैनर खोलती हूँ और इसको मैं स्कैन करती हूँ और कनेक्ट पे क्लिक करूँगी तो देख सकते हैं ये यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे हॉटस्पॉट के लिए भी सेम चीज़ है कि आप अपना हॉटस्पॉट ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको qr code दिख जाएगा, ये रहा। तो इसको भी आप स्कैन करके कनेक्ट कर सकते हैं। कनेक्ट, देख सकते हैं पिक्सल कनेक्ट हो चुका है। तो इस टाइप से आप wifi qr code की सेटिंग कर लीजिएगा। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।